हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करेंगे exercise 3.6। इससे पहले हमने इसके एग्जाम्पल्स को डिस्कस किया था। अगर आपने नहीं देखा है तो आप आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए, solve the following pairs of equations by reducing them to a pair of linear equations. आपको कुछ इक्वेशंस दे रखे हैं, उन्हें आपको रिड्यूस करना है, कन्वर्ट करना है लीनियर इक्वेशंस में। ओके, फिर उसको सॉल्व करना है। पहला पार्ट देखिए, उसका इक्वेशंस है आपके पास one upon two x plus one upon three y is equals to two and one upon three x plus one upon two y is equals to thirteen upon six. अब मैंने आपको बताया था कि ये इक्वेशंस हमारे पुराने इक्वेशन से थोड़ी अलग है। क्यों अलग है? क्योंकि यहाँ पर जो वेरिएबल्स हैं एक्स और वाई, वो डिनोमिनेटर में बैठे हुए हैं। इनको न्यूमरेटर में होना चाहिए था, है ना, इनका घर तो न्यूमरेटर में होना चाहिए था, लेकिन ये बैठे कहाँ पे हैं? डिनोमिनेटर में बैठे हैं। इस वजह से हमें दिक्कत हो रही है। तो मैंने आपको एग्जाम्पल्स में बताया था कि इस तरीके के इक्वेशंस को हम किस तरीके से सब्सटीट्यूट करके लीनियर इक्वेशन में रिड्यूस करते हैं, है ना। तो देखिए मैं क्या करूंगा, इसको थोड़ा रीअरेंज करके लिख लेता हूँ इक्वेशंस को। देखिए फर्स्ट इक्वेशन को मैं इस तरीके से लिख सकता हूँ, one upon two into one upon x. जब आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो यही मिलेगा आपको वन अपॉन टू एक्स, है ना, plus one upon three into one upon y is equals to two. ये हमारा फर्स्ट इक्वेशन है। ओके, इसी तरीके से मैं सेकंड इक्वेशन को रीअरेंज कर लेता हूँ। ये हो जाएगा one upon three into one upon x plus one upon two into one upon y is equals to thirteen upon six. ये हमारा सेकेंड इक्वेशन हो गया। अब आपको दिख रहा होगा कि हमें एक्स और वाई इनकी वजह से दिक्कत हुई थी क्योंकि ये डिनोमिनेटर में। तो हम क्या कर लेते हैं, इनको एक नया नाम देकर हमारी प्रॉब्लम सॉल्व कर लेते हैं। आप फर्स्ट इक्वेशन और सेकंड इक्वेशन में देख सकते हैं कि फर्स्ट इक्वेशन में वन अपॉन एक्स है एंड सेकंड इक्वेशन में भी वन अपॉन एक्स है। फर्स्ट इक्वेशन में वन अपॉन वाई है एंड सेकंड इक्वेशन में भी वन अपॉन वाई है। इन्हीं की वजह से हमें दिक्कत भी आ रही थी, तो हम इनको एक नया नाम दे देते हैं। देखिए यहाँ पे let one upon x is equals to a and one upon y is equals to b. हमने एक नया नाम दे दिया इनको। अब नया नाम दे दिया तो इक्वेशंस बदल जाएंगी। देखिए so the equations reduces to, अब देखिए वन अपॉन टू ये तो एज इट इज रहेगा, है ना। देखिए यहाँ पे one upon two into one upon x को हमने नया नाम दिया ए, तो ये हो जाएगा one upon two into a, that means a upon two, है ना। तो ये हो जाएगा ए अपॉन टू प्लस, अब देखिए one upon three into one upon y था, वन अपॉन वाई को हमने बी नाम दिया है, तो ये क्या हो जाएगा बी अपॉन थ्री, है ना।
B upon three is equals to two. इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं एलसीएम लेके, तो टू और थ्री का एलसीएम कितना आ जाएगा सिक्स, तो आपके पास आएगा three A plus two B upon six is equals to two. ये सिक्स को उधर भेज दीजिए, ये मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो आपके पास बचेगा three A plus two B is equals to twelve. Okay, ये हो गया आपका थर्ड इक्वेशन। देखिए फर्स्ट इक्वेशन ये रहा आपका, सेकंड ये रहा एंड ये थर्ड हो गया। अब देखिए सेकंड इक्वेशन किस में रिड्यूस हुआ है, सेकंड इक्वेशन के लिए देखिए one upon three into one upon x है, ये सेकंड इक्वेशन में है, है ना, तो ये क्या हो जाएगा ए अपॉन थ्री, तो ए अपॉन थ्री प्लस देखिए one upon two into one upon y, one upon y को बी माना था तो क्या हो जाएगा ये b upon two is equals to thirteen upon six, है ना। अब इसको भी सिंप्लीफाई कर लेते हैं एलसीएम लेके, तो आपके पास आएगा सिक्स एलसीएम हो जाएगा, तो आपके पास आएगा two A plus three B upon six is equals to thirteen upon six. अब देखिए ये सिक्स यहाँ डिवाइड हो रहा है, वहाँ जाएगा तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो इस सिक्स से ये सिक्स कैंसिल हो जाएगा, तो आपके पास बचेगा two A plus three B is equals to thirteen. ये हो गया आपका फोर्थ इक्वेशन। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं, मैं थोड़ा क्लियर कर देता हूँ इसको। अब देखिए मैं इसको सब्सटीट्यूशन मेथड से सॉल्व कर लेता हूँ। From equation third, third equation में से मैं ए की वैल्यू निकालने की कोशिश कर रहा हूँ, तो देखिए टू बी वहाँ जाएगा तो क्या हो जाएगा माइनस, है ना, और थ्री यहाँ मल्टीप्लाई हो रहा है वहाँ जाएगा तो डिवाइड हो जाएगा, तो आपके पास ए की वैल्यू आ जाएगी twelve minus two B upon three. Okay, इसको मैंने फिफ्थ इक्वेशन का नाम दे दिया। अब देखिए थर्ड इक्वेशन का काम खत्म हो गया। अब हम क्या करेंगे, ए की वैल्यू को पुट करेंगे फोर्थ इक्वेशन में, है ना, फिफ्थ इक्वेशन को फोर्थ इक्वेशन में यूज करेंगे। तो नेक्स्ट पेज पे देखते हैं हम, हमारा फोर्थ इक्वेशन था two A plus three B is equals to thirteen. अब यहाँ पर मुझे ए की जगह क्या पुट करना है, twelve minus two B upon three. Okay, तो यहाँ पुट कर लेते हैं इसको, two into twelve minus two B upon three plus three B is equals to thirteen. अब देखिए ये टू दोनों में मल्टीप्लाई होगा, साथ के साथ मैं एलसीएम ले लेता हूँ और सॉल्व कर लेते हैं इसको। तो क्या आएगा आपके पास, देखिए ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर, तो twenty four minus two into two कितना हो जाएगा four, four B plus LCM लेके जब इसे सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा nine B upon three is equals to thirteen. अब देखिए साथ ही साथ हम इसको सॉल्व करते जाएंगे तो थ्री वहाँ जाएगा तो मल्टीप्लाई हो जाएगा एंड नाइन बी में से फोर बी माइनस होगा तो कितना बचेगा फाइव बी। ओके, तो twenty four plus five B is equals to thirty nine, thirteen three ज़ा थर्टी नाइन, है ना। और सॉल्व कर लेते हैं इसको, ट्वेंटी फोर वहाँ जाएगा तो माइनस हो जाएगा, तो आपके पास बचेगा five B is equals to thirty nine minus twenty four, यानी कि five B is equals to fifteen. ये फाइव यहाँ मल्टीप्लाई हो रहा है, वहाँ जाएगा तो डिवाइड हो जाएगा, तो आपके पास बचेगा b is equals to fifteen upon five, that means three, है ना। तो बी की वैल्यू आ गई थ्री। अब इस बी की वैल्यू को मैं इक्वेशन फाइव में पुट करके ए की वैल्यू निकाल लेता हूँ। Put the value of b in equation five. Equation five क्या था आपके पास, a is equals to twelve minus two b upon three, है ना। यहाँ पे हम बी के जगह पुट करेंगे थ्री, तो देखिए 12 minus two into three upon three, solve कर लेते हैं इसको, 12 minus six upon three, that means six upon three, ये कितना हो जाएगा, 2 हो जाएगा। ओके, तो ए की वैल्यू आ गई 2। हमें पता था कि ए की वैल्यू 2 आ चुकी है एंड बी की वैल्यू 3 आ चुकी है। ए हमने किसको माना था, ए हमने माना था वन अपॉन एक्स को, है ना, इज इक्वल्स टू 2, तो उसकी वैल्यू है। अब देखिए एक्स की वैल्यू निकालना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, रेसिप्रोकल लेना पड़ेगा, दोनों साइड में लेंगे, है ना। तो रेसिप्रोकल जब लेंगे तो आपके पास एक्स की वैल्यू आएगी वन अपॉन टू, टू का रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा, वन अपॉन टू, है ना। अब देखिए बी की वैल्यू 3 आई थी और बी हमने किसको माना था, वन अपॉन वाई को, और ये इसकी वैल्यू कितनी है, 3, है ना। वाई की वैल्यू निकालने के लिए क्या करेंगे हम, रेसिप्रोकल लेंगे। तो रेसिप्रोकल जब लेंगे तो वाई की वैल्यू कितनी आएगी, वन अपॉन थ्री। तो आपने देखा किस तरीके से हमने एक इक्वेशन जो कि linear equation in two variable में नहीं था, ओके, उसको हमने रिड्यूस किया लीनियर इक्वेशन में, फिर उसको सॉल्व किया। ओके, तो x की वैल्यू कितनी आई है, one upon two, and y की वैल्यू कितनी आई है, वन अपॉन थ्री। नेक्स्ट है हमारा सेकेंड पार्ट, इक्वेशन है आपके पास two upon root x plus three upon root y is equals to two and four upon root x minus nine upon root y is equals to minus one. अब देखिए ये भी उसी तरीके का क्वेश्चन है, हम क्या करेंगे, इसको रीअरेंज करेंगे। तो देखिए इसको रीअरेंज कैसे करेंगे हम, two into one upon root x, है ना, तो मल्टीप्लाई करेंगे तो वापस वही मिलेगा two upon root x plus three into one upon root y is equals to two. ये हमारा फर्स्ट इक्वेशन रीअरेंज लिखा है हमने। ओके, अब देखिए second equation, four into one upon root x minus nine into one upon root y is equals to minus one. ये हो गया हमारा सेकेंड इक्वेशन। हम कुछ नहीं करते, बस कोफिशिएंट को अलग कर लेते हैं, अलग क्या मतलब थोड़ा बाहर कर देते हैं और ब्रैकेट में वेरिएबल को रख लेते हैं, है ना। अब देखिए आप फर्स्ट इक्वेशन और सेकंड इक्वेशन में क्या चीज़ कॉमन है। फर्स्ट इक्वेशन में और सेकंड इक्वेशन में देखिए वन अपॉन रूट एक्स है दोनों में, है ना, उसी तरीके से वन अपॉन रूट वाई है दोनों इक्वेशंस में। तो इन्हीं की वजह से हमें दिक्कत आ रही थी, तो हम इनको एक नया नाम देंगे। तो देखिए यहाँ पे let one upon root x is equal to a and one upon root y is equal to b. थोड़ा सा डिफरेंस क्या है हमारे प्रीवियस क्वेश्चन से, यहाँ पे यहाँ पे बस रूट लगा हुआ है, तो कोई दिक्कत नहीं है, हम यहाँ रूट के साथ ही हम इसको नया नाम देंगे। Okay, one upon root x को मैंने ए का नाम दिया है and one upon root y को बी का नाम दिया है। अब देखिए इक्वेशंस किस तरीके से रिड्यूस हो जाएंगे हमारी फर्स्ट और सेकंड। यहाँ पे देखिए two into one upon root x है फर्स्ट इक्वेशन में, तो वन अपॉन रूट एक्स को मैंने ए का नाम दिया है, तो ये क्या हो जाएगा two a plus three into one upon root y है, वन अपॉन रूट वाई मैंने किसको नाम दिया था, बी, तो ये हो जाएगा three b is equal to two. ये हो गया आपका थर्ड इक्वेशन। इसी तरीके से देखिए सेकंड इक्वेशन कैसे रिड्यूस होगा, Four into one upon root x, यानी कि फोर ए हो जाएगा ये, है ना, four a minus nine into one upon root y, that means nine b is equal to minus one. ये हो गया आपका फोर्थ इक्वेशन। अब आप इसको सॉल्व कर लीजिए कोई भी मेथड यूज करके। मैं यहाँ पे सब्सटीट्यूशन मेथड यूज कर रहा हूँ। Okay, from equation third, equation third में से मैं बी की वैल्यू निकाल लेता हूँ। तो देखिए टू ए वहाँ जाएगा तो माइनस हो जाएगा एंड ये थ्री यहाँ मल्टीप्लाई हो रहा है वहाँ जाएगा तो डिवाइड हो जाएगा, तो आपके पास आएगा b is equals to two minus two a upon three. ये हो गया आपका फिफ्थ इक्वेशन। अब देखिए थर्ड इक्वेशन का काम खत्म हो गया। हम b की वैल्यू को फिफ्थ इक्वेशन में से फोर्थ इक्वेशन में पुट करेंगे। Put the value of b in equation four. तो देखिए इक्वेशन फोर थी हमारे पास four a minus nine b is equal to minus one. यहाँ हम b की जगह पुट करेंगे two minus two a upon three. Okay, तो देखिए four a minus nine into b की वैल्यू क्या है, two minus two a upon three is equal to minus one. Solve कर लेते हैं इसको। देखिए थ्री थ्री ज़ा नाइन, ये कट गया यहाँ से, अभी थ्री मल्टीप्लाई होगा दोनों में। ओके, तो आपके पास आएगा four a minus three into bracket में two minus two a is equal to minus one. आगे सॉल्व कर लेते हैं इसको। फोर ए माइनस, जब ब्रैकेट सॉल्व करेंगे तो देखिए थ्री दोनों में मल्टीप्लाई होगा, साथ ही साथ साइन चेंज हो जाएगा क्योंकि बाहर सब्ट्रैक्ट का साइन है, ओके माइनस साइन है। तो देखिए कितना आएगा, minus six plus six a is equal to minus one. Solve कर लेते हैं। देखिए फोर ए और सिक्स ए ये ऐड हो जाएंगे, कितना हो जाएगा टेन ए, एंड ये माइनस सिक्स यहाँ हो रहा है वहाँ जाएगा तो क्या हो जाएगा प्लस, तो आपके पास बचेगा ten a is equal to minus one plus six, that means ten a is equal to five. ये टेन यहाँ मल्टीप्लाई हो रहा है वहाँ जाएगा तो क्या हो जाएगा डिवाइड, तो आपके पास आएगा a is equal to five upon ten, that means one upon two. तो ए की वैल्यू आ चुकी है वन अपॉन टू। अब ए की हेल्प से मैं बी की वैल्यू निकाल लेता हूँ। कैसे, देखिए फिफ्थ इक्वेशन में मैं ए की वैल्यू पुट कर देता हूँ। Put the value of a in equation five. Okay, तो b is equal to two minus two into a था, ए की वैल्यू कितनी है वन अपॉन टू, तो यहाँ मैंने पुट कर दी इसको अपॉन थ्री। अब देखिए टू से टू कैंसिल हो जाएगा तो आपके पास बचेगा two minus one upon three, that means one upon three. Okay, तो बी की वैल्यू आ गई वन अपॉन थ्री और ए की वैल्यू वन अपॉन टू। अब देखिए ए की हेल्प से मैं एक्स की वैल्यू निकालूंगा एंड बी की हेल्प से वाई की वैल्यू निकालूंगा। नेक्स्ट पेज पे देखते हैं हम। अब देखिए हमारे पास ए की वैल्यू आई थी वन अपॉन टू और ए हमने किसको माना था, ए माना था हमने वन अपॉन रूट एक्स को, यानी कि यहाँ पे हो जाएगा one upon root x is equal to one upon two. अब देखिए अब तक हमने क्या किया था, रेसिप्रोकल किया था, तो यहाँ भी हम क्या करेंगे, रेसिप्रोकल करेंगे दोनों साइड में, तो आपके पास आएगा root x is equal to two. ठीक है, वन अपॉन रूट एक्स का जब रेसिप्रोकल लेंगे तो कितना आएगा root x, and one upon two का रेसिप्रोकल लेंगे तो क्या आएगा टू। तो देखिए हमसे क्वेश्चन में पूछा गया था सॉल्व करना है इसको एक्स एंड वाई के लिए। ओके, हमें हमेशा एक्स और वाई की वैल्यू बतानी होती है। यहाँ पे किसकी वैल्यू आई है, यहाँ पे रूट की वैल्यू आई है, रूट एक्स की वैल्यू, है ना, तो ये रूट हटना चाहिए। तो अब रूट को हटाने के लिए हम क्या करेंगे, स्क्वायर करेंगे। वेरी गुड। तो देखिए ऑन स्क्वायरिंग बोथ साइड, कभी भी हम जो कुछ करते हैं ऑपरेशन वो दोनों साइड में करते हैं, ओके, ताकि इक्वेशन बैलेंस्ड रहे। जब हम स्क्वायर करेंगे तो देखिए रूट एक्स का जब मैं स्क्वायर करूंगा तब देखिए स्क्वायर से ये रूट कैंसिल हो जाएगा, ओके, तो आपके पास बचेगा एक्स, एंड टू का स्क्वायर करूंगा तो कितना आएगा फोर, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी फोर, है ना। इसी तरीके से मैं बी की हेल्प से वाई की वैल्यू निकाल लेता हूँ। बी की वैल्यू क्या थी, वन अपॉन थ्री, और बी मैंने किसको माना था, वन अपॉन रूट वाई को, है ना। तो आपके पास आएगा one upon root y is equal to one upon three. यहाँ भी हम रेसिप्रोकल लेंगे तो क्या आएगा आपके पास, root y is equal to three. अब देखिए यहाँ पे भी रूट वाई है तो स्क्वायर करके हम रूट हटा देते हैं। On squaring both sides we get y, root y का जब स्क्वायर करेंगे तो क्या आएगा वाई, है ना, एंड थ्री का स्क्वायर करेंगे तो नाइन, तो यानी कि वाई की वैल्यू आ गई नाइन। तो आपके पास एक्स की वैल्यू आ चुकी है फोर एंड वाई की वैल्यू आ चुकी है नाइन। ओके, थोड़ा अच्छा क्वेश्चन है, अभी तक जो हमने किए थे उससे थोड़ा सा हायर वर्जन है उसका। ओके, थर्ड पार्ट देखिए, four upon x plus three y is equal to fourteen and three upon x minus four y is equal to twenty three. अब देखिए ये इक्वेशन थोड़ी सी अलग हो गई। इन्होंने क्या किया है, यहाँ पे डिनोमिनेटर में सिर्फ एक्स को रखा है। तो हमने बताया था डिनोमिनेटर में जो वेरिएबल होता है उसकी वजह से दिक्कत आती है। इसका मतलब यहाँ पर हमें दिक्कत सिर्फ एक्स दे रहा है, वाई अच्छा बच्चा बन गया है, वो न्यूमरेटर में बैठा हुआ है। ओके, तो देखिए इसको रीअरेंज करके कैसे लिखेंगे। फर्स्ट इक्वेशन को जब हम लिखेंगे तो देखिए कैसे लिखेंगे, four into one upon x plus three y is equal to fourteen. देखिए four into one upon x तो फोर अपॉन एक्स ही रहेगा वो, और थ्री वाई में मैंने कुछ नहीं किया क्योंकि ये न्यूमरेटर में था, इसके वजह से हमें कोई दिक्कत नहीं हुई है, है ना। तो ये हमारा फर्स्ट इक्वेशन हो गया। अब सेकंड इक्वेशन में देखिए थ्री अपॉन एक्स था तो ये हो जाएगा three into one upon x minus four y is equal to twenty three. ये हो गया आपका सेकेंड इक्वेशन। जिसके वजह से दिक्कत होती है उसी का नाम बदलते हैं हम, है ना। तो यहाँ पे दिक्कत आ रही थी वन अपॉन एक्स की वजह से, है ना, एक्स डिनोमिनेटर में इसी वजह से दिक्कत आ रही है, तो हम इसी को नाम देंगे, सिर्फ वाई को नहीं नाम देंगे। Okay, so let one upon x is equal to a. देखिए हमने वन अपॉन एक्स को ए नाम दिया है, ओके, वाई वाले को कोई नाम नहीं देंगे। सो इक्वेशंस रिड्यूस टू, अब हमारी इक्वेशंस किस तरीके से रिड्यूस होंगी देखिए, फोर इंटू फर्स्ट इक्वेशन के लिए देखिए four into one upon x है, वन अपॉन एक्स की जगह मैं ए लिखूंगा तो क्या हो जाएगा four a plus three y, यहाँ पे तो हमने कोई नाम दिया ही नहीं है वाई को, तो ये थ्री वाई रहेगा, is equal to fourteen. ये हो गया आपका third equation. And fourth equation क्या बनेगी हमारी, देखिए three into one upon x है, ये हो जाएगा three a minus four y is equal to twenty three. ये हो गया आपका फोर्थ इक्वेशन। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। From third equation, third equation में से मैं ए की वैल्यू निकालूंगा तो देखिए थ्री वाई वहाँ जाएगा तो माइनस हो जाएगा एंड फोर यहाँ मल्टीप्लाई हो रहा है, वहाँ जाएगा तो डिवाइड हो जाएगा, तो आपके पास ए की वैल्यू आएगी fourteen minus three y upon four. ये हो गया आपका फिफ्थ इक्वेशन। तो थर्ड इक्वेशन का काम खत्म हो गया। अब हम क्या करेंगे, ए की वैल्यू फाइव में से फोर्थ इक्वेशन में पुट करेंगे। Okay, put this value of a in equation four. तो देखिए फोर्थ इक्वेशन थी आपके पास three a minus four y is equal to twenty three. यहाँ पर हम ए के जगह क्या पुट करेंगे, fourteen minus three y upon four. Okay, तो देखिए यहाँ पे थ्री इंटू ए की वैल्यू पुट करिए यहाँ पे fourteen minus three y upon four minus four y is equal to twenty three. Solve कर लेते हैं इसको। देखिए ये थ्री दोनों में मल्टीप्लाई होगा, साथ ही साथ हम एलसीएम भी ले लेंगे, तो हमारे पास आएगा फोर्टीन थ्री ज़ा फोर्टी टू माइनस थ्री थ्री ज़ा नाइन, तो नाइन वाई माइनस, जब एलसीएम लेंगे तो सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा माइनस सिक्सटीन वाई, है ना, upon four is equal to twenty three. आपके पास आएगा फोर्टी टू माइनस, देखिए नाइन वाई और सिक्स वाई ये दोनों एडअप हो जाएंगे तो कितना हो जाएगा twenty five y. Forty two minus twenty five y upon four is equal to twenty three. ये फोर वहाँ जाएगा तो क्या हो जाएगा मल्टीप्लाई, तो आपके पास आएगा forty two minus twenty five y is equal to ninety two. Okay, अब देखिए और सॉल्व कर लेते हैं इसको। फोर्टी टू वहाँ जाएगा तो माइनस हो जाएगा, तो आपके पास बचेगा minus twenty five y is equal to ninety two minus forty two, that means minus twenty five y is equal to fifty. ये माइनस ट्वेंटी फाइव यहाँ मल्टीप्लाई हो रहा है, वहाँ जाएगा तो डिवाइड हो जाएगा, तो आपके पास आएगा y is equal to fifty upon minus twenty five. Okay, solve करेंगे तो कितना आएगा माइनस टू, तो y की वैल्यू कितनी आ गई माइनस का टू। ओके, अब इसको पुट करेंगे हम फिफ्थ इक्वेशन में ताकि हम a की वैल्यू निकाल सकें। Okay, put the value of y in equation five. Okay, देखिए a is equals to fourteen minus three into y था, तो y की जगह मैंने पुट कर दिया minus two upon four. Solve कर लेते हैं इसको। देखिए a is equals to fourteen plus six upon four, यानी कि ट्वेंटी अपॉन फोर। अब देखिए फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी होता है, तो a की वैल्यू कितनी आ गई फाइव। अब हम a की हेल्प से x की वैल्यू निकालेंगे नेक्स्ट पेज पे। अब देखिए a की वैल्यू आ चुकी थी हमारे पास फाइव, और a हमने किसको माना था, a हमने माना था वन अपॉन एक्स को, है ना, तो हमारे पास वन अपॉन एक्स की वैल्यू आ गई फाइव। अब हम x की वैल्यू निकालना चाह रहे हैं तो क्या करेंगे, रेसिप्रोकल लेंगे, तो रेसिप्रोकल लेंगे तो आपके पास x की वैल्यू आएगी वन अपॉन फाइव। ओके, तो x की वैल्यू आ चुकी है आपके पास one upon five and y की वैल्यू आ चुकी थी माइनस टू। ओके, सिंपल है, इसमें देखिए सिर्फ x की वजह से दिक्कत आई थी हमें, y की वजह से नहीं आई थी, इसलिए हमने सिर्फ वन अपॉन एक्स को नाम दिया था a का। ओके, y को एज इट इज रखे रहने दिया है। नेक्स्ट है हमारा पार्ट फोर्थ। ये हमारे एनसीईआरटी के एग्जाम्पल 18 से मैच करता है। पता नहीं कैसे ये दोबारा रिपीट हो गया है बुक में, लेकिन ये बिल्कुल सेम है जो हमने एग्जाम्पल 18 में किया था। अगर आपने एग्जाम्पल्स वाली वीडियो नहीं देखी है तो आप आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं, या फिर आप डिस्क्रिप्शन में लिंक भी चेक कर सकते हैं। ओके, आई होप आप वहाँ से देख लेंगे इसको। आगे देखते हैं हम।
फिफ्थ पार्ट देखिए, seven x minus two y upon x y is equals to five and eight x plus seven y upon x y is equals to fifteen. अब देखिए ये भी उसी तरीके का क्वेश्चन है जो अब तक हम करते आए हैं, थोड़ा अलग तरीके से लिखा हुआ है। देखिए फर्स्ट इक्वेशन को मैं क्या इस तरीके से लिख सकता हूँ, seven x upon x y minus two y upon x y is equals to five, क्योंकि ये एक्स वाई दोनों के लिए है ना, सेवन एक्स के लिए भी एंड टू वाई के लिए भी है ना, एलसीएम लेने के बाद यही आता है, तो मैं इस तरीके से लिख सकता हूँ, है ना। अब देखिए एक्स से एक्स कैंसिल हो जाएगा तो आपके पास बचेगा सेवन अपॉन वाई। यहाँ पर देखिए वाई से वाई कैंसिल हो जाएगा सेकंड टर्म में, तो आपके पास बचेगा टू अपॉन एक्स। तो फिर इसका मतलब क्या हो गया आपके पास, seven upon y minus two upon x is equal to five. ये हो गया आपका फर्स्ट इक्वेशन। इसको हमने सॉल्व करके सिंप्लीफाई करके ये वाली इक्वेशन बना दी। इसी तरीके से देखिए हमारा सेकंड इक्वेशन था हमारे पास eight x plus seven y upon x y is equal to fifteen, ये हमारा सेकंड इक्वेशन था। अब यहाँ भी हम क्या करेंगे, एक बार एक्स वाई को एट एक्स के नीचे लिखेंगे, एक बार सेवन वाई के नीचे, तो आपके पास आएगा eight x upon x y plus seven y upon x y is equal to fifteen. यहाँ भी देखिए फर्स्ट टर्म में एक्स एक्स कैंसिल हो जाएगा तो आपके पास बचेगा एट अपॉन वाई प्लस दूसरे टर्म में देखिए वाई से वाई कैंसिल हो जाएगा तो आपके पास बचेगा seven upon x is equal to fifteen. ये हो गया आपका सेकंड इक्वेशन। अब तो देखिए बिल्कुल वैसा ही क्वेश्चन बन गया जो अब तक हम करते आ रहे हैं, है ना। देखिए फर्स्ट इक्वेशन में भी और सेकंड इक्वेशन में भी वन अपॉन वाई है, देखिए फर्स्ट इक्वेशन में एंड सेकंड इक्वेशन में वन अपॉन वाई है, है ना, एंड फर्स्ट इक्वेशन और सेकंड इक्वेशन में दोनों में वन अपॉन एक्स भी है। इन्हीं की वजह से हमें दिक्कत आ रही थी क्योंकि ये डिनोमिनेटर में है। तो हम नया नाम देंगे इनको, let one upon y is equal to a and one upon x is equal to b. ध्यान दीजिएगा यहाँ पे वाई पहले, इसीलिए मैंने इसको ए का नाम दे दिया है। कोई दिक्कत नहीं, आपको जो नाम देना है वो आप दे सकते हैं एक्सेप्ट एक्स और वाई को। ओके, यानी कि वन अपॉन एक्स को ऐसा नहीं है आप वन अपॉन एक्स को एक्स का ही नाम दे दें, क्योंकि एक्स और वाई ऑलरेडी यूज हो चुके हैं, तो इनको अलग नाम दीजिएगा एक्स और वाई छोड़कर। ओके, अब देखिए इक्वेशन रिड्यूस होगा। देखिए फर्स्ट इक्वेशन में देखिए सेवन अपॉन वाई था और वन अपॉन वाई को मैंने ए माना है, तो क्या हो जाएगा seven a minus two upon x है तो ये हो जाएगा two upon sorry two upon x है तो ये क्या हो जाएगा two b is equal to five. ये हो गया आपका थर्ड इक्वेशन। अब देखिए सेकंड इक्वेशन कैसे रिड्यूस होगा, ये है eight upon y that means eight a है ना, प्लस सेवन अपॉन एक्स को क्या लिखेंगे हम seven b is equal to fifteen. ये हो गया आपका फोर्थ इक्वेशन। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं हम बाय यूजिंग सब्स्टिट्यूशन मेथड। अब देखिए थर्ड इक्वेशन में से मैं ए की वैल्यू निकाल लेता हूँ, तो देखिए टू बी वहाँ जाएगा तो प्लस हो जाएगा एंड सेवन यहाँ मल्टीप्लाई और वहाँ जाएगा तो डिवाइड हो जाएगा, तो आपके पास ए की वैल्यू आएगी five plus two b upon seven. ये हो गया आपका फिफ्थ इक्वेशन। थर्ड इक्वेशन का काम खत्म, है ना। अब इस फिफ्थ इक्वेशन को हम फोर्थ इक्वेशन में पुट करेंगे, यानी कि यूज करेंगे इसको।
Put this value of a in equation four. तो इक्वेशन 4 आपके पास है eight a plus seven b is equals to fifteen. यहाँ पर हम ए के जगह पुट करेंगे अब हम five plus two b upon seven. Okay, तो देखिए eight into five plus two b upon seven plus seven b is equals to fifteen. अब देखिए 8 दोनों में मल्टीप्लाई होगा, साथ ही साथ हम क्या करेंगे, एलसीएम लेके इसको सॉल्व कर लेंगे। ओके, तो एट फाइव ज़ा फोर्टी प्लस एट टू ज़ा सिक्सटीन, तो ये हो जाएगा सिक्सटीन बी प्लस एलसीएम लेके सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा ये सेवन सेवन ज़ा forty nine b. Okay, upon seven is equals to fifteen. अब देखिए ये सेवन वहाँ जाएगा तो क्या हो जाएगा मल्टीप्लाई, साथ ही साथ हम सिक्सटीन बी और फोर्टी नाइन बी को ऐड कर लेते हैं तो आपके पास आएगा forty plus sixty five b is equals to hundred and five. Okay, ये फोर्टी वहाँ जाएगा तो क्या हो जाएगा माइनस, तो आपके पास बचेगा sixty five b is equals to hundred and five minus forty, that means sixty five. अब देखिए ये सिक्सटी फाइव में मल्टीप्लाई हो रहा है, वहाँ जाएगा तो क्या हो जाएगा डिवाइड, यानी कि बी की वैल्यू आ जाएगी sixty five upon sixty five, that means one. तो बी की वैल्यू क्या आ गई, वन आ गई। अब हम बी की वैल्यू को पुट करेंगे फिफ्थ इक्वेशन में ताकि हम ए की वैल्यू निकाल सकें। तो नेक्स्ट पेज पे देखते हैं हम। अब देखिए putting the value of b in equation five, equation five में हम बी की वैल्यू पुट कर देते हैं। इक्वेशन 5 क्या थी आपके पास, a is equals to five plus two b upon seven, ये थी आपकी फिफ्थ इक्वेशन, है ना। तो यहाँ पे हम बी की जगह क्या पुट करेंगे, 1। तो देखिए five plus two into one upon seven, that means seven upon seven, यानी कि ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 1 हो जाएगी, है ना। और बी की वैल्यू क्या आई थी, 1। अब देखिए ए की हेल्प से हम वाई की वैल्यू निकालेंगे। कैसे, ए हमने माना था वन अपॉन वाई को, है ना, और ए की वैल्यू हमें पता चल चुका है तो वाई की वैल्यू भी पता चल जाएगी। देखिए a is equal to one, ये हमारी वैल्यू थी, ए हमने माना था वन अपॉन वाई को, तो हमारे पास one upon y is equal to one आ चुका है। वाई की वैल्यू निकालने के लिए क्या करेंगे हम, रेसिप्रोकल लेंगे, तो आपके पास वाई की वैल्यू आ जाएगी 1, है ना। अब देखिए बी की वैल्यू से हम एक्स की वैल्यू निकाल लेते हैं। Also b is equal to one, और बी हमने किसको माना था, वन अपॉन एक्स को, तो one upon x is equal to one. यहाँ भी हम रेसिप्रोकल लेंगे तो आपके पास आएगा x is equal to one. हमारे पास फाइनल आंसर है एक्स की वैल्यू 1 एंड वाई की वैल्यू 1। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। ये थोड़ा अलग तरीके से लिखा हुआ क्वेश्चन है, वही जो अब तक हम करते आ रहे हैं। ओके, सिक्स्थ पार्ट देखिए, six x plus three y is equal to six x y and two x plus four y is equal to five x y. अब देखिए ये क्वेश्चन फिफ्थ पार्ट के जैसे ही है, यहाँ पर एक्स वाई इस तरफ राइट हैंड साइड में है और उस वाले क्वेश्चन में ये डिनोमिनेटर में था, है ना। तो हम क्या करेंगे, इसको डिनोमिनेटर में ले आते हैं पहले। तो देखिए फर्स्ट इक्वेशन हमारे पास था six x plus three y is equal to six x y. ये एक्स वाई को मैं एल एच एस में ले आता हूँ, तो वो कहाँ जाएगा, क्योंकि यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा है, वहाँ जाएगा तो क्या हो जाएगा डिवाइड, तो आपके पास आएगा six x plus three y upon x y is equals to six. अब देखिए उसके बाद हमने क्या किया था, एक बार एक्स वाई को सिक्स एक्स के नीचे लिखेंगे और एक बार थ्री वाई के नीचे, तो आपके पास आएगा six x upon x y plus three y upon x y is equal to six. अब देखिए फर्स्ट टर्म में एक्स एक्स कैंसिल हो जाएगा तो आपके पास बचेगा six upon y plus second term में देखिए वाई से वाई कैंसिल हो जाएगा तो आपके पास बचेगा three upon x is equal to six. ये है आपका फर्स्ट इक्वेशन। अब अब देखिए जो सेकंड इक्वेशन हमें गिवन है उसके लिए हम ये एक्स वाई को इस तरफ ले आएंगे, है ना। तो देखिए two x plus four y is equal to five x y ये था, और ये एक्स वाई को मैं उधर ले जाऊंगा तो क्या हो जाएगा डिवाइड। तो आपके पास ये देखिए दोबारा लिखने की ज़रूरत नहीं है, आप यहाँ पे दिखा चुके हैं सेकंड स्टेप में कि एक्स वाई वहाँ नीचे गया डिनोमिनेटर में, उसके बाद हमने अलग अलग लिखा, तो यहाँ पर आप स्किप कर सकते हैं उस स्टेप को। ओके, तो देखिए एक्स वाई मैंने एक बार टू एक्स के नीचे लिखा है और एक बार वाई फोर वाई के नीचे। ओके, तो देखिए फर्स्ट टर्म में एक्स से एक्स कैंसिल हो जाएगा तो आपके पास बचेगा two upon y plus y y cancel हो जाएगा सेकेंड टर्म में, तो आपके पास बचेगा four upon x is equal to five. ये हो गया आपका सेकेंड इक्वेशन। अब देखिए फर्स्ट इक्वेशन में भी वन अपॉन वाई है एंड सेकेंड इक्वेशन में भी है। फर्स्ट इक्वेशन में वन अपॉन एक्स है, सेकेंड इक्वेशन में भी है। इन्हीं की वजह से हमें दिक्कत आ रही है क्योंकि ये डिनोमिनेटर में बैठे हुए हैं, है ना। तो इनको नया नाम दे देते हैं, let one upon y is equal to a and one upon x is equal to b. तो हमारी इक्वेशंस इस तरीके से रिड्यूस हो जाएंगे। देखिए फर्स्ट इक्वेशन में देखिए सिक्स अपॉन वाई है, वन अपॉन वाई को मैंने ए माना था तो क्या बन जाएगा ये six a plus three upon x है और वन अपॉन एक्स को मैंने बी माना तो ये क्या हो जाएगा three b is equal to six. ये हो गया आपका थर्ड इक्वेशन। इसी तरीके से देखिए सेकंड इक्वेशन कैसे रिड्यूस होगा, टू अपॉन वाई तो ये क्या बन जाएगा two a plus four upon x को क्या लिखूंगा four b is equal to five. ये हो गया आपका फोर्थ इक्वेशन। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं by substitution method. From third equation, equation third से देखिए मैं ए की वैल्यू निकालना चाह रहा हूँ तो थ्री बी वहाँ जाएगा तो क्या हो जाएगा माइनस एंड सिक्स यहाँ मल्टीप्लाई हो रहा है वहाँ जाएगा तो क्या हो जाएगा डिवाइड, तो आपके पास ए की वैल्यू आएगी six minus three b upon six, है ना। तो ये हो गया आपका फिफ्थ इक्वेशन। अब देखिए थर्ड इक्वेशन का काम खत्म, फिफ्थ इक्वेशन को यूज करेंगे हम फोर्थ इक्वेशन में। Put this value of a in equation four. Equation four क्या है आपके पास two a plus four b is equal to five. यहाँ पर हम ए की जगह पुट करेंगे six minus three b upon six. देखिए यहाँ पे two into six minus three b upon six plus four b is equals to five. अब देखिए टू थ्री ज़ा सिक्स ये कट जाएगा, है ना, तो आपके पास बचेगा six minus three b upon three plus four b is equals to five, है ना। अब एलसीएम लेके सॉल्व कर लेते हैं इसको, तो आपके पास आएगा six minus three b plus four three ज़ा ट्वेल्व, है ना, तो twelve b upon three is equals to five. अब नेक्स्ट पेज पे देख लेते हैं, देखिए थ्री यहाँ जाएगा तो क्या हो जाएगा मल्टीप्लाई हो जाएगा, है ना। तो अब नेक्स्ट पेज पे देख लेते हैं इसको।
अब देखिए प्रीवियस स्टेप था हमारा six minus three b plus twelve b upon three is equals to five, है ना। इसको सॉल्व कर लेते हैं। देखिए थ्री वहाँ जाएगा तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, साथ ही साथ हम इसको सॉल्व कर लेंगे, ट्वेल्व बी में से थ्री बी जाएगा तो कितना बचेगा, नाइन बी, यानी कि आपके पास बचेगा six plus nine b is equals to fifteen. ये सिक्स वहाँ जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस, तो आपके पास बचेगा nine b is equals to fifteen minus six, that means nine b is equals to nine. अब देखिए नाइन यहाँ मल्टीप्लाई हो रहा है, वहाँ जाएगा तो डिवाइड हो जाएगा, तो बी की वैल्यू क्या आएगी, nine upon nine, that is one. B की वैल्यू आ चुकी है। अब हम बी की वैल्यू को फिफ्थ इक्वेशन में पुट करके ए की वैल्यू निकालेंगे। Put the value of b in equation five. Equation five क्या थी आपके पास, a is equals to six minus three b upon six, है ना। यहाँ पे हम बी की जगह वन पुट करेंगे, तो देखिए a is equals to six minus three into one upon six, that means six minus three upon six. और सॉल्व करेंगे क्या आएगा, थ्री अपॉन सिक्स, है ना। तो ए की वैल्यू क्या हो जाएगी, one upon two. Okay, A की वैल्यू आ चुकी है। अब देखिए बी की वैल्यू भी आ चुकी है। ए के हेल्प से हम वाई की वैल्यू निकालेंगे एंड बी के हेल्प से एक्स की वैल्यू निकालेंगे। So we have a is equals to one upon two, है ना। ए की वैल्यू वन अपॉन टू आई थी। ए हमने किसको माना था, वन अपॉन वाई को, तो one upon y is equals to one upon two. फिर क्या करेंगे हम, रेसिप्रोकल लेंगे, तो आपके पास आएगा y is equals to two. Okay, अब देखिए बी के हेल्प से एक्स की वैल्यू निकालते हैं। B is equals to one था हमारा, बी हमने किसको माना था, वन अपॉन एक्स को, तो one upon x is equals to one. Reciprocal लेंगे तो आपके पास एक्स की वैल्यू क्या आएगी, वन। तो हमारा फाइनल आंसर क्या है, x is equals to one and y is equals to two. Okay, next देखते हैं हम सेवेंथ पार्ट। देखिए ten upon x plus y plus two upon x minus y is equals to four and fifteen upon x plus y minus five upon x minus y is equals to minus two. अब देखिए ये भी उसी तरीके का क्वेश्चन है क्योंकि डिनोमिनेटर में वेरिएबल है। ओके, किसी भी फॉर्म में हो उससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता ये, लेकिन डिनोमिनेटर में होना चाहिए। अब देखिए इसको रीअरेंज कैसे लिखेंगे, रीअरेंज करके ten into one upon x plus y, है ना, plus two into one upon x minus y is equals to four. ये हो गया आपका first equation. And second equation को रीअरेंज करेंगे तो क्या आएगा, देखिए fifteen into one upon x plus y minus five into one upon x minus y is equals to minus two. ये हो गया आपका सेकेंड इक्वेशन। अब देखिए दोनों इक्वेशन में कॉमन क्या है, फर्स्ट इक्वेशन में one upon x plus y है एंड सेकेंड में भी है। उसी तरीके से देखिए one upon x minus y first equation में भी है एंड सेकेंड इक्वेशन में भी है, और इन्हीं की वजह से दिक्कत आ रही थी, तो हम इनको क्या करेंगे, नया नाम देंगे। तो let one upon x plus y is equals to a and one upon x minus y is equals to b. अब देखिए इक्वेशन किस तरीके से रिड्यूस हो जाएगी। फर्स्ट इक्वेशन को देखिए आप, Ten into one upon x plus y है, है ना, तो one upon x plus y को मैंने ए माना है, तो ये हो जाएगा ten a plus two into one upon x minus y है, और one upon x minus y को मैंने क्या माना है, बी, तो ये हो जाएगा two b is equal to four. ये हो गया आपका थर्ड इक्वेशन। इसी तरीके से देखिए सेकंड इक्वेशन कैसे रिड्यूस होगी, fifteen into one upon x plus y है और one upon x plus y को मैंने ए माना है, तो ये हो जाएगा fifteen a minus five into one upon x minus y, तो ये कितना हो जाएगा five b is equal to minus two. ये हो गया आपका फोर्थ इक्वेशन। अब इन दोनों इक्वेशंस को मैं सॉल्व कर लेता हूँ using substitution method. From equation third मैं ए की वैल्यू निकालने की कोशिश करता हूँ, तो देखिए टू बी वहाँ जाएगा तो क्या होगा, माइनस एंड टेन यहाँ मल्टीप्लाई हो रहा है वहाँ जाएगा तो डिवाइड हो जाएगा, तो आपके पास ए की वैल्यू आएगी four minus two b upon ten. ये हो गया हमारा फिफ्थ इक्वेशन। थर्ड इक्वेशन का काम खत्म हो गया है। अब हम फिफ्थ इक्वेशन को फोर्थ इक्वेशन में यूज करेंगे। Put the value of a in equation four. Okay, equation four क्या है देखिए, fifteen minus sorry fifteen a minus five b is equal to minus two, है ना। तो ए की जगह मैं पुट करूंगा four minus two b upon ten. तो देखिए fifteen into four minus two b upon ten minus five b is equal to minus two. अब देखिए सॉल्व कर लेते हैं इसको। देखिए फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव टू ज़ा टेन। सॉल्व करेंगे तो देखिए क्या आएगा, पहले इसको सिंप्लीफाई करके लिख लेते हैं। Three upon two into four minus two b minus five b is equals to minus two. जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो थ्री दोनों में मल्टीप्लाई होगा, साथ ही साथ हम एलसीएम ले लेंगे, तो आपके पास आएगा twelve minus six b minus ten b upon two is equals to minus two. ये टू वहाँ जाएगा तो क्या हो जाएगा मल्टीप्लाई, एंड माइनस सिक्स बी और माइनस टेन बी कितना हो जाएगा माइनस का सिक्सटीन बी, तो हो जाएगा आपके पास twelve minus sixteen b is equals to minus four. ये ट्वेल्व यहाँ प्लस हो रहा है, वहाँ जाएगा तो माइनस हो जाएगा, तो आपके पास बचेगा minus sixteen b is equals to minus four minus twelve, that is minus sixteen b is equals to minus sixteen. ये माइनस सिक्सटीन यहाँ मल्टीप्लाई हो रहा है, वहाँ जाएगा तो डिवाइड हो जाएगा, तो आपके पास बी की वैल्यू क्या आएगी minus sixteen upon minus sixteen, that is one, है ना। तो बी की वैल्यू क्या आ गई वन। अब हम बी की वैल्यू पुट करेंगे फिफ्थ इक्वेशन में ताकि ए की वैल्यू निकाल लें। Put the value of b in equation five. Next page पे देखते हैं हम, हमारी फिफ्थ इक्वेशन थी a is equals to four minus two b upon ten. अब देखिए यहाँ पे बी की वैल्यू पुट करेंगे हम वन ताकि ए की वैल्यू निकाल सके। तो देखिए four minus two into one upon ten, that means a is equals to two upon ten. इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा वन अपॉन फाइव। अब देखिए ए की वैल्यू आ चुकी है वन अपॉन फाइव। ए और हमने किसको माना था one upon x plus y को, तो देखिए one upon x plus y is equals to one upon five. फिर हम क्या करते थे रेसिप्रोकल करते थे, तो रेसिप्रोकल करेंगे तो आपके पास आएगा x plus y is equals to five. अब देखिए ये भी एक तरीके से linear equation in two variable है, तो हम इसको सिक्स्थ इक्वेशन का नाम दे देते हैं। एंड बी से अब देखिए क्या बनता है, बी की वैल्यू थी वन और बी हमने माना था one upon x minus y को, है ना। तो one upon x minus y is equal to one हो जाएगा। यहाँ भी हम रेसिप्रोकल लेंगे तो क्या आएगा आपके पास, x minus y is equal to one, है ना। तो ये हो गया आपका सेवेंथ इक्वेशन। अब देखिए सिक्स्थ इक्वेशन और सेवेंथ इक्वेशन को सॉल्व कर लीजिए, जो भी मेथड आपको ईजी लगता है। ओके, अब देखिए मैं इसको एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व कर लेता हूँ। आप अगर ध्यान से देखें y का कोफिशिएंट, मैं y को एलिमिनेट करने की सोच रहा हूँ। ओके, सिक्स्थ इक्वेशन में y का कोफिशिएंट प्लस वन है एंड सेवेंथ इक्वेशन में माइनस वन है, कोफिशिएंट सेम है दोनों का, तो हमें कुछ करना नहीं पड़ेगा मल्टीप्लाई। अब देखिए साइन क्या है, साइन दोनों के अलग है, है ना। मैंने आपको ट्रिक बताया था कि सेम साइन होता है तो सब्ट्रैक्ट करते हैं, same sign subtract, S for same, S for subtract. But यहाँ पे देखिए डिफरेंट साइन है, तो डिफरेंट साइन है इसलिए हम क्या करेंगे, इसको ऐड करेंगे, ऐड इक्वेशन सिक्स एंड सेवन। देखिए सिक्स्थ इक्वेशन थी आपके पास x plus y is equal to five and seventh equation है x minus y is equal to one. Solve करेंगे तो देखिए x plus x two x हो जाएगा, y cancel हो जाएगा, फाइव प्लस वन सिक्स हो जाएगा, तो आपके पास आएगा two x is equal to six. ये टू यहाँ मल्टीप्लाई हो रहा है, वहाँ जाकर डिवाइड हो जाएगा, तो आपके पास x की वैल्यू आएगी six upon two, that means three. तो x की वैल्यू कितनी आ गई, थ्री आ चुकी है। अब देखिए x की वैल्यू मैं पुट कर देता हूँ सिक्स्थ इक्वेशन में ताकि y की वैल्यू आ सके। देखिए put the value of x in equation six, तो इक्वेशन सिक्स थी आपके पास x plus y is equal to five, x की जगह पुट कर दीजिए three, three plus y is equal to five, ये थ्री वहाँ जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, तो आपके पास y की वैल्यू आएगी five minus three that means two, तो y की वैल्यू आ चुकी है टू। तो आपका फाइनल आंसर क्या है, x is equal to three and y is equal to two. इस टाइप के क्वेश्चन थोड़े अच्छे होते हैं, ये पेपर में पूछे जा सकते हैं। ओके, एट्थ पार्ट देखिए, one upon three x plus y plus one upon three x minus y is equals to three upon four and one upon two into three x plus y minus one upon two three x minus y is equals to minus one upon eight. अब देखिए इसको भी सॉल्व कर लेते हैं, पहले रीअरेंज कर लेते हैं। तो फर्स्ट इक्वेशन क्या बनेगा हमारे पास, one upon three x plus y, यहाँ पे देखिए कोई कोफिशिएंट नहीं है, ये थ्री एक्स ये कोफिशिएंट मत मानिएगा, ये एक्स का कोफिशिएंट है, टोटल कोफिशिएंट नहीं है ये। ओके, तो ये ऐसे ही रहेगा, plus one upon three x minus y is equals to three upon four, ये हो गया आपका फर्स्ट इक्वेशन। अब देखिए सेकंड इक्वेशन, सेकंड इक्वेशन में कोफिशिएंट है वन अपॉन टू, है ना, तो इसको अलग कर लिया मैंने, one upon two into one upon three x plus y minus, दूसरे टर्म में देखिए ये भी वन अपॉन टू कोफिशिएंट है उसका, into one upon three x minus y is equal to minus one upon eight, ये हो गया आपका सेकंड इक्वेशन। अब देखिए किसको नाम देना है, दोनों इक्वेशन में देखिए कॉमन क्या चीज़ है। फर्स्ट इक्वेशन में है one upon three x plus y and second equation में भी है one upon three x plus y, इसका मतलब इसको एक नाम देना है।
ओके, दूसरा देखिए one upon three x minus y, ये है फर्स्ट इक्वेशन में एंड सेकंड इक्वेशन में भी है one upon three x minus y, तो इसको भी हमें एक नाम देना है। तो देखिए let one upon three x plus y is equal to a and one upon three x minus y is equal to b, क्योंकि इन्हीं की वजह से दिक्कत आ रही थी, क्योंकि एक्स और वाई डिनोमिनेटर में, मैंने आपको बोला डिनोमिनेटर में होना चाहिए, फॉर्म चाहे कैसा भी हो, कोई भी रूप में लिखा हो, हम करेंगे एक ही तरीके से। ओके, तो अब इक्वेशंस रिड्यूस हो जाएंगे। देखिए फर्स्ट इक्वेशन क्या हो जाएगी, ये देखिए पूरा मैंने ए माना था ये वाला, तो ये हो जाएगा ए प्लस ये बी माना था, तो ये हो जाएगा a plus b is equal to three upon four, है ना। ये हो गया आपका थर्ड इक्वेशन। अब देखिए सेकंड इक्वेशन कैसे रिड्यूस होगा, वन अपॉन टू, और इसको मैंने माना था one upon three x plus y को ए, तो ये हो जाएगा a upon two minus one upon two into, इसको मैंने बी माना था तो ये हो जाएगा b upon two is equal to minus one upon eight. ये हो गया आपका फोर्थ इक्वेशन। अब देखिए फोर्थ इक्वेशन को मैं थोड़ा रिड्यूस कर लेता हूँ, यानी कि इसको सिंप्लीफाई कर लेता हूँ एलसीएम लेके। तो देखिए टू आएगा एलसीएम, मैंने डायरेक्ट लिखा है यहाँ पे, देखिए ये टू एलसीएम आएगा, मैं यहाँ पे लिख के दिखा देता हूँ आपको। अब देखिए डिनोमिनेटर दोनों का सेम है तो एलसीएम आएगा टू और आपके पास आएगा a minus b upon two is equals to minus one upon eight. ये टू वहाँ जाएगा तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, है ना, तो आपके पास minus one upon eight into two आएगा राइट हैंड साइड में, तो टू से एट कट जाएगा फोर टाइम्स, तो आपके पास बचेगा minus one upon four. That means a minus b is equals to minus one upon four. अगर कोई स्टेप आप डायरेक्ट कर लेते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, छोटी छोटी चीज़ें निगलेक्ट की जा सकती हैं। ओके, अब हम इसको सॉल्व कर लेते हैं थर्ड इक्वेशन को एंड फिफ्थ इक्वेशन को, क्योंकि फोर्थ इक्वेशन हमने फिफ्थ इक्वेशन बना दिया है अब। ओके, इनको मैं अब सॉल्व कर लेता हूँ यूजिंग एलिमिनेशन मेथड। अब देखिए मैं यहाँ पे बी को एलिमिनेट करने की सोच रहा हूँ third equation and fifth equation में से। तो देखिए बी का कोफिशिएंट दोनों इक्वेशन में वन है, है ना, और साइन देखिए साइन डिफरेंट है। फर्स्ट मान यानी कि थर्ड इक्वेशन में बी का कोफिशिएंट प्लस का है एंड फिफ्थ इक्वेशन में माइनस का है, तो डिफरेंट साइन होता है तो हम क्या करते हैं, ऐड करते हैं। आपको मैंने ट्रिक बताया था एस एस, है ना, सेम साइन सब्ट्रैक्ट, तो सेम साइन नहीं है तो क्या करना पड़ेगा आपको, ऐड करना पड़ेगा। तो ऐड इक्वेशंस थ्री एंड फाइव। तो देखिए थर्ड इक्वेशन थी आपके पास a plus b is equal to three upon four and fifth equation थी आपके पास a minus b is equal to minus one upon four. Add करेंगे तो देखिए बी कैंसिल हो जाएगा, है ना, तो आपके पास बचेगा two a is equal to three upon four minus one upon four. इसको सॉल्व करेंगे तो आपके पास आएगा टू अपॉन फोर, है ना, यानी कि अब देखिए टू यहाँ मल्टीप्लाई हो रहा है, वहाँ जाएगा तो डिवाइड हो जाएगा, तो आपके पास बचेगा a is equal to two upon four into two, ये टू से टू कैंसिल हो जाएगा, आपके पास ए की वैल्यू आएगी वन अपॉन फोर। अब देखिए किसी भी इक्वेशन में पुट करके आप ए की वैल्यू से बी की वैल्यू निकाल लीजिए। Put the value of a in equation five, equation five में पुट कर लेते हैं हम। तो देखिए ए की वैल्यू है हमारे one upon four minus b is equal to minus one upon four, ये वन अपॉन फोर यहाँ प्लस हो रहा है, वहाँ जाएगा तो माइनस हो जाएगा, तो आपके पास बचेगा Minus b is equals to minus one upon four minus one upon four, that means minus two upon four. Okay, अब देखिए बी की वैल्यू आ चुकी है minus two upon four, that means देखिए माइनस से माइनस वन कैंसिल हो जाएगा, आपके पास बचेगा b is equals to one upon two. A की वैल्यू आ चुकी है वन अपॉन फोर, बी की वैल्यू आ चुकी है one upon two. Next page पे देखते हैं हम एक्स और वाई की वैल्यू निकाल लेते हैं। अब देखिए ए की वैल्यू आ चुकी है हमारे पास वन अपॉन फोर। ए हमने किसको माना था, हमने माना था one upon three x plus y को। तो देखिए one upon three x plus y is equal to one upon four हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे, रेसिप्रोकल लेंगे तो आपके पास आएगा three x plus y is equal to four. ये हो गया आपका सिक्स्थ इक्वेशन, क्योंकि यहाँ से डायरेक्ट वैल्यू नहीं निकल रही है। ओके, अब देखिए बी की वैल्यू थी वन अपॉन टू और बी हमने किसको माना था one upon three x minus y को, तो one upon three x minus y is equal to one upon two हो जाएगा। एंड यहाँ भी हम रेसिप्रोकल लेंगे तो क्या आएगा हमारे पास three x minus y is equal to two. ये हो गया आपका सेवन्थ इक्वेशन। अब देखिए sixth equation and seventh equation को आप सॉल्व कर सकते हैं कोई भी मेथड से। ओके, आप यहाँ देख सकते हैं कि मैं एलिमिनेट करना चाह रहा हूँ वाई को, तो वाई का कोफिशिएंट सेम है दोनों इक्वेशंस में। देखिए सिक्स्थ इक्वेशन में वाई का कोफिशिएंट वन है एंड सेवन्थ में भी है। यहाँ पे साइन देखिएगा, दोनों साइन कैसे हैं, डिफरेंट है, प्लस का है एक माइनस का है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, ऐड करना पड़ेगा। तो देखिए add equation six and seven, तो आपके पास आएगा सिक्स्थ इक्वेशन था three x plus y is equal to four and seventh equation आपके पास three x minus y is equal to two. दोनों को ऐड करेंगे तो आपके पास आएगा, देखिए वाई से वाई कैंसिल है ना, तो three x plus three x that means six x, तो six x is equal to four plus two यानी कि सिक्स, सिक्स यहाँ मल्टीप्लाई हो रहा है, वहाँ जाएगा तो डिवाइड हो जाएगा, तो आपके पास आएगा x is equal to six upon six that means one. X की वैल्यू आ चुकी है। अब हम वाई की वैल्यू निकाल लेते हैं किसी एक इक्वेशन में पुट करके। Put the value of x in equation six. Equation six में मैं एक्स की वैल्यू वन पुट कर देता हूँ। इक्वेशन सिक्स क्या है देखिए, three x plus y is equal to four, यहाँ पे मैं एक्स की जगह पुट करूँगा वन, तो three into one plus y is equal to four, ये थ्री यहाँ पे ऐड हो रहा है तो वहाँ जाएगा तो माइनस हो जाएगा, तो आपके पास वाई की वैल्यू आएगी four minus three that means y is equal to one. तो आपका फाइनल आंसर क्या आया, x is equal to one and y is equal to one. आज के वीडियो के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके बाकी के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। Thank you, have a nice day.